जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबों का आपके अपने YouTube channel Sandeep maths में। आज हम लोग Time and Work का कंसेप्ट को जानेंगे, उसके बाद आर एस अग्रवाल नवीन अंक गणित के हर एक हर एक क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे बारी बारी से। तो सबसे पहले हम लोग आज जान लेते हैं Time and Work होता क्या है और इसके क्वेश्चन को हम लोग बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले मेनली अगर देखा जाए तो Time and Work mostly दो टाइप का होता है। एक टाइप होता है हमारा एलसीएम एचसीएफ पर आधारित, एक टाइप जो हमारा होता है वो एलसीएम पर आधारित होता है और दूसरा टाइप जो होता है हमारा वो M D H, M D H बटा डब्ल्यू, इन दो तरीका का Time and Work का क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। पहला टाइप हमारा एलसीएम एचसीएफ, दूसरा टाइप हमारा M D H by W के फॉर्म का होता है। तो आज हम लोग एलसीएम एलसीएम पर आधारित जो भी Time and Work के क्वेश्चन है उसको बनाने के बारे में हम लोग आज जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक आदमी जो है, एक आदमी किसी काम को पूरा करने में एक्स दिन का समय लगाता है, एक दूसरा आदमी है जो उसी काम को पूरा करने में वाई दिन का समय लगाता है। तो अगर हम आपसे पूछे कि ये जो आदमी, ये जो पहला आदमी है इस काम को पूरा करने में एक्स दिन का समय लगा रहा है, तो इसका एक दिन का काम कितना होगा? तो इसका एक दिन का काम क्या होगा? एक बट्टा एक्स होगा। ठीक उसी तरह से दूसरा आदमी एक काम को पूरा करने में वाई दिन का समय लगा रहा है, तो इसका एक दिन का काम कितना होगा? तो एक बट्टा वाई काम होगा। अगर हम इन दोनों को जोड़ दें, अगर हम वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई को जोड़ दें, one upon x plus one upon Y को हम लोग ऐड कर दें, तो हमको ये पता चल जाएगा कि पहला आदमी और दूसरा आदमी के द्वारा एक दिन में किया गया कुल कार्य कितना है। तो इसको अगर हम जोड़ते हैं तो हमारा आएगा x प्लस वाई बट्टा एक्स वाई आएगा। अब ये, ये जो हमारा निकल कर आ रहा है x प्लस वाई बटा एक्स वाई, ये पहला और दूसरा आदमी का एक दिन का काम है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, पहला आदमी द्वारा x दिन में पूरा काम किया जाता था, तो उसका एक दिन का काम निकालने के लिए हम लोग क्या किए, x को उल्टा कर दिया, यानी कि एक बट्टा x लिख दिया। तो उसी तरह से पहला और दूसरा आदमी का एक दिन का काम कितना, x प्लस वाई बटा एक्स वाई है। तो इन लोग द्वारा काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा, तो जस्ट इसको हम लोग क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे, यानी कि एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। तो ध्यान रहे, अगर कोई व्यक्ति एक काम को एक्स दिन में करता है, दूसरा व्यक्ति वाई दिन में करता है, तो दोनों मिलकर के उस काम को पूरा करने में एक्स गुना वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में पूरा करेंगे। तो चलिए इसको हम लोग एक बार इस क्वेश्चन के आधार पर इस फॉर्मूला का हम लोग यूज कर कर देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यहां कह रहा है ए अकेला किसी कार्य को छह दिन में पूरा करता है, तो हम लोग एक्स का मान क्या मान लेंगे, छह मान लेंगे। उसके बाद बी अकेला इस कार्य को बारह दिन में समाप्त करता है, तो वाई हम लोग क्या मान लेंगे, हम लोग वाई मान लेंगे बारह। आगे कहता है ए तथा बी दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करते हैं। तो हमारा फॉर्मूला क्या था, हमारा फॉर्मूला था एक्स वाई, हमारा फॉर्मूला था X Y upon X plus Y. तो यहाँ पर एक्स का वैल्यू छह है, वाई का वैल्यू कितना है, बारह है, तो क्या लिखेंगे, छह गुना बारह और नीचे में छह प्लस बारह। इसको हम लोग सोल्व करते हैं तो छह गुना बारह रहने देना, बारह प्लस छह कितना होता है? हमारा अठारह होता है। इसको हम लोग काटेंगे तो तीन छह अठारह और ये तीन चौके बारह और ये छह से छह बार में कट जाएगा तो हमारा आंसर क्या निकल कर आएगा? चार दिन। यानी कि ए अगर एक काम को छह दिन में पूरा करता है, बी बारह दिन में पूरा करता है, तो ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? तो चार दिनों में काम को पूरा करेगा। तो ये तो हुआ हमारा फॉर्मूला के हिसाब से। अब अगर हम लोग बिना फॉर्मूला का बनाना चाहे तो कैसे बनाएंगे? तो चलिए बनाते हैं। मान लीजिए ए मानना नहीं है, ए दिया हुआ, ए काम को कितने दिन पूरा करता है? छह दिन में करता है। बी जो है उसी काम को पूरा करने में आपका बारह दिन लगाता है। तो इसको हम लोग एलसीएम के आधार पर सोल्व करेंगे। अब हमको क्या यहां पर दिया, ए छह दिन में कर रहा है, बी बारह दिन में कर रहा है, छह और बारह का हम लोगों को क्या करना है, एलसीएम निकाल लेना है। तो छह और बारह का एलसीएम कितना होता है? छह और बारह का एलसीएम होता है बारह। हम ये मानकर चलेंगे कि टोटल काम जो है वो बारह यूनिट का काम है, जिसको ए छह दिन में कर रहा है और बी बारह दिन में कर रहा है। अगर छह सॉरी अगर ए बारह काम को छह दिन में पूरा करता है तो एक दिन का काम क्या होगा? तो बारह बट्टा छह यानी कि दो हो जाएगा। और बी बारह दिन में बारह काम करता है, उसका एक दिन का काम कितना हो जाएगा? एक काम हो जाएगा। अगर इन दोनों को हम लोग जोड़ दें तो तीन, दो और एक तीन हो जाएगा। यानी कि ए और बी दोनों मिल करके एक दिन में दो प्लस एक यानी कि तीन काम करते हैं। करना है इनको बारह काम, तो बारह को तीन से भागा देंगे तो हमारा आंसर क्या निकल कर आएगा? चार निकल कर आएगा। तो हम लोग Time and work के हर एक क्वेश्चन को एलसीएम के आधार पर ही बनाएंगे, क्योंकि अगर फॉर्मूला में हम बनाते हैं तो सारा क्वेश्चन हम लोगों से नहीं बन पाएगा। इसलिए हम लोग एलसीएम एचसीएफ के आधार पर एलसीएम एचसीएफ फाइंड करके ही Time and work का क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो इससे पहले हमने जो फॉर्मूला का यूज किया तो भी आंसर हमारा चार आया, और अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहां पर एलसीएम का यूज करें तो भी हमारा आंसर क्या आ रहा है, चार आ रहा है। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहां पर क्या है, एक कार्य को बारह दिन में समाप्त करता है ए तथा बी मिलकर। अब यहां ध्यान दीजिए, ए जो है वो काम को बारह दिन में कर रहा है, ए जो है वो काम को, ए एक काम को बारह दिन में कर रहा है, जबकि यहां पर ए तथा बी दोनों का मिलकर दिया हुआ है, दोनों मिलकर के काम को आठ दिन में पूरा कर रहा है। तो आपको बताना है बी अकेला इस काम को कितना दिन में करेगा। तो ध्यान रहे, अगर ए एक काम को कर रहा है मान लीजिए एक्स दिन में, और ए और बी मिलकर के काम को कर रहा है वाई दिन में, तो अगर हमको बी का बताना है तो इसके लिए फिर अलग फॉर्मूला आ जाता है। इसलिए हम लोग Time and work यानी कि कार्य तथा समय को हम लोग एलसीएम के आधार पर या एलसीएम ज्ञात करके ही बनाते हैं, ताकि हम लोगों को अलग अलग फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं पड़ता है। बट इसको हम लोग एक बार फॉर्मूला से निकाल कर देख लेते हैं। तो अगर एक आदमी एक काम कुछ दिन में कर रहा है और दो व्यक्ति मिलकर के काम को पूरा कर रहा है, तो उसमें से एक जिसके बारे में नहीं दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ए का दिया हुआ है और यहाँ ए और बी का दिया हुआ है, तो बी अकेला इस काम को कितना दिन में पूरा करेगा, इसका एक फॉर्मूला होता है। वो फॉर्मूला क्या है, एक्स गुना वाई, एक्स गुना वाई। अब चूंकि ये लोग दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं, यानी कि वाई जो है वो क्या होगा, छोटा होगा, और एक्स क्या होगा, बड़ा। तो यहाँ पे क्या लिखना होगा हम लोगों को, एक्स माइनस वाई लिखना होगा। अब यहाँ पर एक्स और वाई का वैल्यू हम लोगों को दिया हुआ है, एक्स का वैल्यू है बारह और वाई का वैल्यू है आठ। तो हम लोग क्या लिखेंगे, बारह गुना आठ और नीचे में बारह माइनस आठ। चलिए तो बारह गुना आठ, बारह में से आठ गया तो हमारा क्या बच जाएगा, चार बच जाएगा। चार से ये कटेगा तीन बार में, हमारा आंसर क्या निकल कर आएगा, आठ तिया चौबीस, यानी कि बी को काम पूरा करने में चौबीस दिन का समय लगेगा। ये हुआ फॉर्मूला के आधार पर क्वेश्चन को सोल्व करना। अब हम लोग बिना फॉर्मूला का सोल्व करते हैं। एक बात ध्यान रहे, हम लोग जितना भी क्वेश्चन बनाएंगे Time and work का दो टाइप है, एक है एलसीएम पर आधारित, एक है आपका एमडीएच फॉर्मूला पर आधारित। तो एलसीएम एचसीएफ पर, सॉरी एलसीएम पर आधारित जितना भी क्वेश्चन होगा उसको हम लोग एलसीएम बिना फॉर्मूला का यूज करके ही बनाएंगे, एलसीएम निकाल कर ही बनाएंगे। बट ये जानकारी के लिए मैं आप लोगों को ये फॉर्मूला पर क्वेश्चन बनाकर बता रहा हूं। चलिए इसको हम लोग बिना फॉर्मूला का बनाकर देखते हैं। अब यहां पर ए जो है वो काम को कर रहा है बारह दिन में, ए और बी जो है उस काम को पूरा कर रहा है आपका आठ दिन में। हमको करना क्या है, आठ और बारह का एलसीएम निकालना है। तो बारह और आठ का एलसीएम कितना होता है, तो चौबीस होता है। हम ये मानकर चलेंगे कि टोटल काम चौबीस यूनिट का है। बारह दिन में चौबीस काम तो एक दिन में दो काम, आठ दिन में चौबीस काम तो चौबीस को आठ से भाग दें तो तीन हो जाएगा, यानी कि दोनों मिलकर के एक दिन, सॉरी अब यहां पर ध्यान दीजिए, ए जो है वो एक दिन में दो काम कर रहा है और ए और बी मिलकर के एक दिन में तीन काम कर रहा है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, इस तीन काम में ए का काम कितना दो, तो बी का काम कितना एक। अब बी जो है वो एक दिन में एक काम करता है, करना है इसको चौबीस काम, तो कितना दिन हो जाएगा, तो बी का हो जाएगा चौबीस दिन, यानी कि बी अकेला अगर काम करे तो चौबीस दिन में काम समाप्त हो जाएगा। तो फॉर्मूला से भी हमारा आंसर चौबीस आया, और हम लोग ऐसे बनाए यानी कि एलसीएम निकाल कर बनाए तो भी हमारा आंसर चौबीस आया। अगला क्वेश्चन हम लोग एक बार देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को बीस दिन में, बी तथा सी मिलकर पंद्रह दिन में, सी तथा ए मिलकर बारह दिन में कार्य पूरा करते हैं। तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिनों में समाप्त कर सकेंगे? उसके साथ ही साथ आपको बताना बी अकेला इसे कितने दिनों में समाप्त कर पाएगा। अब यहां पर ध्यान दीजिए, अब यहां पर क्या ए बी आ गया, बी सी आ गया और सी ए आ गया। अब यहां पे फॉर्मूला काम करेगा नहीं, इसलिए हम लोग इसको एलसीएम से ही बनाएंगे। फॉर्मूला का यूज शायद ही करेंगे, कभी-कभी करेंगे जहां पर डायरेक्ट फॉर्मूला पर क्वेश्चन आया रहेगा। अब यहां पर ध्यान दीजिए क्या कह रहा, ए और बी, ए और बी मिलकर कितना दिन में कर रहा है, तो बीस दिन में कर रहा है। उसके बाद बी और सी, बी और सी जो है वो काम को कितना दिन में कर रहा है, तो बी और सी पंद्रह दिन में कर रहा है। और अंत में दिया हुआ सी और ए, सी ओ ए या फिर ए और सी लिख सकते हैं। ये जो है काम को पूरा कर रहा है, कितने दिनों में कर रहा है, बारह दिन में कर रहा है। हम लोगों को क्या बताना है, हम लोगों को ये बताना है कि अगर तीनों मिलकर काम करे तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा, साथ ही साथ अगर बी अकेला काम करे तो वो कितना दिनों में काम को खत्म करेगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग को बीस, पंद्रह और बारह का एलसीएम निकालना होगा। अब यहां पर ध्यान दीजिए, एलसीएम निकालने भी सबको आना चाहिए, एलसीएम भी निकालने सबको आना चाहिए। अब यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर हम बीस है, पंद्रह है और बारह है, बट यहां पर कोई भी नंबर किसी सेम नंबर से कट नहीं रहा। हम लोग इसका क्या करते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं। तो ध्यान दीजिए यहां पर अगर हम बीस को तोड़ें तो क्या तोड़ेंगे, पांच गुना चार।
अगर हम लोग पंद्रह को जोड़े तो तोड़े तो क्या तोड़ेंगे? पांच गुना तीन। और अगर हम लोग बारह को जोड़े तो क्या तोड़ेंगे? चार गुना तीन तोड़ेंगे। अब यहां पर आप नंबर देखें तो हमको पांच, चार और तीन, ये तीन नंबर नजर आ रहा होगा। पांच गुना चार गुना तीन, तो पांचों के बीस, बीस तिया साठ, यानी कि बीस पंद्रह बारह का एलसीएम कितना हो जाएगा? साठ हो जाएगा। जब मैं आप लोगों को एलसीएम एचसीएफ चैप्टर पढ़ाऊंगा तो मैं सिखाऊंगा कि एलसीएम हम लोग जल्दी तुरंत कैसे निकालते हैं। तो पहले यहां पर जो एलसीएम हमारा है बीस पंद्रह और बारह का, वो हो जाएगा साठ। हम ये मानकर चलेंगे कि टोटल काम जो है वो साठ यूनिट का काम है। बीस दिन में साठ काम तो एक दिन में तीन काम, पंद्रह दिन में साठ काम तो एक दिन में चार काम, बारह दिन में साठ काम तो एक दिन में पांच काम। अब यहां पर ध्यान दीजिए, ए और बी मिलकर तीन काम कर रहा है, बी और सी मिलकर चार काम कर रहा है और ए और सी मिलकर के पांच काम कर रहा है। अगर हम सबको जोड़ दें तो पांच चार नौ तीन बारह काम हो जाएगा। अब यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर भी ए है, यहां पर भी ए है, यहां पर बी, बी, सी और सी, यानी कि यहां पर ए दो बार है, बी दो बार है और सी भी दो बार है, यानी कि ए बी सी का दो दिन का काम यहां पर बारह है, तो एक दिन का काम कितना हो जाएगा? बारह भागा दो यानी कि छह, यानी कि ये तीनों मिलकर के एक दिन में छह काम करते, करना कितना है? साठ काम, तो साठ को भागा देंगे छह से तो हमारा क्या निकल कर आएगा? दस दिन। यानी कि अगर ए बी सी तीनों मिलकर काम शुरू करें तो दस दिन में कार्य हमारा समाप्त हो जाएगा। अब यहां पर पूछ रहा है कि बी अकेला इस कार्य को कितने दिनों में पूरा करता है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, A plus B and C, ये तीनों मिलकर के एक दिन में कितना काम कर रहा है? तो एक दिन में ये लोग कर रहा है छह काम। हमको बताना है बी का। अब यहां पर ध्यान दीजिए, ए और सी कितना काम करता है? पांच काम करता है। तो ए और सी कितना काम कर रहा है? पांच काम कर रहा है। ए बी सी जो है वो छह काम कर रहा है, यानी कि ए और सी का पांच काम अगर हम हटा, हटा दें तो बच जाएगा एक काम जो कौन करेगा? बी करेगा। तो बी को करना कितना काम है? साठ काम कर, करना है, इसलिए बी अकेला जब काम को करेगा तो कितना समय लगेगा? साठ दिन। बी को कितना दिन लगेगा? बी को लगेगा साठ दिन। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को आर एस अग्रवाल का स्टार्टिंग से क्वेश्चन बताना शुरू करूंगा और पूरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं जरूर करवाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद।